क्या आप एक intensive care specialist हैं और आप Australia में काम करने, रहने या study करने के इचुक हैं। अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में, हम आपको Australia में intensive care specialist के career scope और profile से जुड़ी महत्वपून जानकारियों के बारे में बताने जा रहे हैं। इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप description में दिये गए link पर click करें। के उप्योग तोन industry sectors को देखेंगे। यहां intensive care specialist को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। हम intensive care specialist के profile पर Australia में काम करने के लिए new term education और experience की जरूरतों को भी देखेंगे। हम यह भी देखेंगे कि आपके profile के लिए skill level, license और registration की क्या जरूरते हैं। हम intensive care specialist के profile पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की gender ratio और मुख्य IU work पर भी चर्चा करेंगे। Current job openings, पिछले 5 सालों का analysis, future expectations और career scope भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे। हम intensive care specialist के ओसतन सापताहिक work hours और wage rate या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे। वीडियो के end में हम आपको अलग-अलग visa options के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं, Australia में काम करने, permanent residency पाने और इस profile पर Australia में पढ़ाई करने के visa options तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के end तक हमारे साथ बने रहे, अब आपका और समय न लेते हुए आईए शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले नजर डालते हैं आपके profile description पर, Australia में हर व्यवसाय के लिए एक सबस्ट तथा सुल्जा हुआ profile description बनाया गया है जिसे एक code के द्वारा नामांकित किया जाता है। इस code को Australia New Zealand Standard Classification of Occupation यह ANZSCO code कहा जाता है। यह ANZSCO code आपको किसी भी profession में आपकी जिम्मेदारियां तथा job role के बारे में जानकारी देता है। Australia की राष्ट्रिय स्टेटिस्टिक्स एजेंसी, Australian Bureau of Statistics, ABS in codes के रिचता हैं और ABS के द्वारा ही इन codes को समय समय पर evaluate और revise किया जाता है। तो चलिए अब आपके व्यवसाय के ANZSCO profile definition के बारे में जानते हैं। Intensive Care Specialist के profile का ANZSCO code 25331 साथ है। ABS के original content की authenticity को बरकरार रखने के लिए, profile description और कुछ दूसरे तथियों को हम यहाँ इंग्लिश भाशा में ही दिखाएंगे ताकि उनकी originality और integrity बनी रहे। Intensive Care Specialist investigates, diagnosis and treats patients in need of intensive and critical care. Australia में ऐसे बहुत से industry sectors हैं जहाँ आपके profile के candidates के लिए रोजगार के अच्छे अवसर हैं। आए एक बार कुछ जरूरी job sectors और industries पर नजर डालते हैं। Intensive Care Specialist के profile पर काम करने वाले ज्यादातर candidates मुख्य रूप से health care और social assistance में कार्यरत हैं। Australia में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से Employees की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं। और आपका skill level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है। एक Intensive Care Specialist के profile पर काम करने के लिए आपके पास bachelor degree या बराबर की अन्य योगिता जरूरी है। और Intensive Care Specialist का skill level एक है। Australia और New Zealand के हिसाब से इस ग्रुप के job level में bachelor degree और higher qualification की जरूरत होती है। इसके इलावा कुछ cases में educational qualification की जगहा पर आपका तीन से पांच वर्ष का संबंधित experience भी काम आ सकता है। अन्य कुछ मामलों में आपको experience के साथ on-job training की जरूरत भी हो सकती है। अगर आप Australia में skilled immigration visa के लिए application फाइल करते हैं तो आपको migration skills assessment की जरूरत रहती है। जो आपके profile के हिसाब से अलग-अलग assessment bodies के जरीए की जाती है। हर assessment body का अपना अलग assessment criteria और experience की अलग-अलग जरूरते होती है। अगर आप intensive care specialist के profile पर skill assessment फाइल करना चाहते हैं तो आपको 5 वर्ष experience की जरूरत है। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि experience की ये requirement सिर्फ skill assessment के लिए मान्य है। परंतु employees की job के लिए experience requirement इससे अलग हो सकती है। आईए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किस उम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है। Australian Bureau of Statistics के latest survey के हिसाब से आपके profile पर job करने वाले लोगों का main age group 35-44 वर्ष है और औसतन आयू 49 साल है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा ratio काम के हिसाब से अलग-अलग होती है। तो आईए अब आपके profile में पूरुश तथा महिलाओं की gender ratio पर नजर डालते हैं। Intensive Care Specialist में महिलाओं का 33.3 प्रतिशत हिस्सा है। Australia में ज्यादातर profiles में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर skilled workers full-time या part-time basis पर काम करते हैं। Full-time या part-time काम करने पर आपका वेतन हफते या घंटों के हिसाब से तै किया जाता है। अगर हम आपके profile की बात करें तो Intensive Care Specialist के profile के 89.5 लोग full-time काम करते हैं। इस फील्ड में full-time काम करने वालों के लिए हफते में average काम करने का time 49.4 घंटे हैं। Job openings की गिंती, company turnover और employment growth के उपर निर्भर करती है। पिछले 5 सालों तक के statistics के हिसाब से इस फील्ड में expected Job openings 5000 हैं। Intensive Care Specialist के केस में यह गिंती और सतन सत्र पर है। ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंक अच्छी वृद्धी दर प्राप्ट कर सकता है। Australia में कुछ ऐसे काम है जहां applicants को अपने profile से जुड़े licensing body से license तथा registration लेने की जरूरत होती है। अगर हम Intensive Care Specialist के profile की बात करें तो इस profile के लिए हमें license तथा registration की कुछ cases में जरूरत है। अब हम सबसे महत्वपूर्ण factor average weekly earning को study करेंगे। Australia में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए 1300 AUD है। ABS के हालिया सवे के मताबिक, Intensive Care Specialist का ओसतन सापताहिक वेतन, Tax Deduction से पहले air on no earnings data available for this occupation। AUD है, जिसमें से आपके salary slab के अनुसार tax की कटोती करी जाती है। अगर आप किसी भी stream में permanent residency के लिए application file करना चाहते हैं तो process शुरू करने के लिए पहला कदम migration skill assessment है। इसके अलावा कुछ cases में, जैसे work permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद professional year शुरू करने के लिए आम तोर पर migration skill assessment के positive result की जरूरत होती है। Australia में विभिन profile categories के लिए अलग-अलग assessment bodies हैं। Intensive Care Specialist के लिए migration skill assessment, Medical Board of Australia के द्वारा की जाती है। अगले section में हम Australia में job के लिए apply करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी steps के बारे में चर्चा करेंगे। हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने job portal को भी देखेंगे। यहाँ आप अपने profile से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा options को देख सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है। तो आप हमें subscriber target 50,000 challenge को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें। क्रिप्या अभी इस चैनल को subscribe करें और इस वर्ष के आंध तक 50,000 subscribers को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें। हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं और अगर हमें इस विडियो पर 100 likes मिलेंगे तो हम आपके लिए इस profile के PR प्रोसेस और visa filing पर एक detailed विडियो बनाएंगे। इसके इलावा हमें comment में ये जरूर बताएं कि आप इस series में next विडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं। क्या आप उस्ट्रेलिया में नौकरी के लिए online या offline apply करना चाहते हैं? अगर आप फिलहाल उस्ट्रेलिया में हैं या फिर India, पाकिस्तान, नेपाल या किसी अन्य जगह से भी किसी Australian job के लिए apply करना चाहते हैं, तो एक professional के रूप में आपके लिए सबसे कठिन कार्य, job options ढू खोजना, अपने sector की jobs के लिए online या offline apply करना तथा online, offline interviews के लिए तयारी करना, अपना bio data तथा resume तयार करने से पहले, आपको यह समझना चाहिए कि Australian employer वास्तव में आप से क्या expect करता है? एक अच्छी तरह से तयार किया गया resume recruiter का ध्यान खीच सकता है और आपको अन्य वारों से श्रेष्ट दिखा सकता है, सक्रिय भाशा, keywords और कुछ छोटे बदलावों का सही जोर किसी भी आम resume को विजेता में बदल सकता है, अगर आप एक professional Australian style resume तयार करना चाहते हैं, तो आप हमारी expert resume writing team की सेवाई ले सकते हैं, या हमारी resume से संबंधित videos को देख सकते हैं, जिसमें Australian standards के हिसाब से एक perfect resume लिखने की जानकारी उपलब्ध है, Australia इसरकार ने job active नाम से रोजगार ढूंडने के लिए एक विश्ववयापी सेवा दी है, अपने dedicated portal www.jobsurch.gov.au के जरिये job active, employers और jobs ढूंडने वाले, दोनों की मदद करता है, बिना किसी fee के ये आपके लिए सही नौकरी ढूंड सकता है, इसके इलावा आप हमारी team के साथ अपना CV भी साज़ा कर सकते हैं, जिससे आप direct employers और employment agencies के हमारे valuable network को आपके लिए उप्यूकत अफसर खोजने के लिए हमारी team से मदद ले सकते हैं, Adzuna, Career One, Career Jet और Indeed Australia, Australia में online नौकरी खोजने के लिए कुछ पसंदीदा नाम है, इसके इलावा top 15 job portals की एक detailed list भी download करें जहां आप अपनी profile के लिए Australia में सबसे suitable employment का अवसर पाने के लिए online apply कर सकते हैं, अब हम Australia के permanent residency या work permits पाने के लिए उपलब्ध visa sub classes के बारे में संक्षेप में जानेगे, Australia में बहुत से pathway programs और visa sub classes हैं जिनके जरिय के एक professional Australia में work permit या permanent residency पा सकता है, इन visa sub classes को मुख्य रूप से निमनलिखित categories में divide किया गया है जो है, skilled migration visas, subclass 189 यो की permanent residency पाने की direct sub class है, state या regional nomination visas, subclass 190 और 491 यो state nomination के द्वारा PR तथा TR पाने के रास्ते हैं, permanent residence, skilled regional, visa subclass 191 और 887 यो की 491 तथा 489 की continuity में PR पाने के रास्ते हैं, employer sponsored visas, subclass 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप employers से सीधी sponsorship या nomination के थ्रू PR तथा work permit प्राप्ट कर सकते हैं, business innovation, investment और entrepreneur stream visas, subclass 888 और 188 जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में invest करके या फिर किसी innovative idea, यो की Australia को economically तथा socially help कर सके के द्वारा PR तथा work permit प्राप्ट कर सकते हैं, कुछ specific targeted sectors के लिए global talent visa और subclass 476 skilled recognized graduate visa एक अन्य विकल्प है, इन में से ज्यादा तर visa applicants को काम करने का अवसर देते हैं और Australia में हमेशा के लिए settle होने का मार्प्रदर्शित करते हैं, हाला कि ये visa आम तोर पर उपलब्ध तो रहते हैं लेकिन हर occupation के लिए हमेशा खुले नहीं होते हैं, तो अगर आप देखना चाहते हैं कि intensive care specialist के profile के लिए कौन से visa subclass says खुले हैं, तो आप description में दिये गए link पर क्लिक करें, आप intensive care specialist के लिए PR filing पर बनी हमारी dedicated वीडियो भी देख सकते हैं, जिसका title Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Intensive Care Specialist है, इस सीरीज में आपको Intensive Care Specialist के लिए permanent residency फाइल करने की step by step जानकारी मिलेगी, वीडियो में अब चर्चा करने वाली अगली बात आस्ट्रेलिया में study और settle होने के लिए उपलब्ध visa विकल्प और visa sub-categories हैं, तो आईए इसकी एक संक्षिप ज़लग देखते हैं, अगर आप एक student हैं और Intensive Care Specialist बनना चाहते हैं तो आस्ट्रेलिया पढ़ाई और सेटल होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है, एक student सब-class 500 के तहट अपना study visa फाइल कर सकता है, हर student को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और सब-class 485 के तहट पढ़ाई खत्म करने के बाद work permit भी मिलता है, जिसे post study work visa कहा जाता है, अगर आप study visa में interested हैं और अपने लिए best colleges और universities के बारे में ज्यादा जानकारी चाहते हैं, तो study visa से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी website पर जा सकते हैं या description में दिए गए लिंक पर क्लिक करके expert advice ले सकते हैं, इस वीडियो के लिए हमारी टीम ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है, अगर अब तक की वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई है, और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए, आप हमारी टीम को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं, तो कृपिया हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon को दबाएं, साथ ही इस वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ जरूर share करें, अगर आपको immigration से संबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूछताच करना चाहते हैं, तो आप हमारी registered migration consultants की team के साथ एक expert counseling session ले सकते हैं, हमारे माहर consultants आपकी profile के बारे में अच्छे से समीक्षा करके आप से detail में चर्चा करेंगे, इस expert session से आपको हर मुम्किन immigration options को ढूरने में मदद मिलेगी, हम आपको आपके profile से जुड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चाई बताएंगे, सो, अगर आप तरसली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं, तो अभी description में दिये गए booking link पर click करें, और अपना expert session reserve करें, हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं के साथ उन्हें one-stop online platform देते हैं, आप हमारे immigration में माहिर टीम के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing, और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं, हम आस्ट्रेलिया में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वर अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं, इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रहे हैं, तो हम आपकी company के लिए best suitable employees धूंडने में आपकी मदद कर सकते हैं, अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं, तो description में दिये link पर click करें और अपनी self assessment, खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें, अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमारे work visa, immigration और skilled migration की filing से जुड़े सभी videos देखें, और हमारे YouTube चैनल को subscribe, like और share करना न भूलें, दुनिया भर की immigration की ताजा और सच्ची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं तकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले, हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detail जानकारी मिली होगी, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे,